नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। अगर आप एक CSC VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, तो आप सभी CSC VLE को दोबारा से अपनी CSC ID का ईयरली ekyc complete करना पड़ेगा। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने अपना ईयरली ekyc complete कर लिया था, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप अपडेट नाउ पे क्लिक कर रहे हैं तो आपके लिए अपडेट का फॉर्म ओपन हो रहा है। मैंने खुद वीडियो बनाया था जिसमें कि मैंने अपना खुद केवाईसी करके दिखाया था आप लोग को, अपना केवाईसी मैंने कंप्लीट किया था। लेकिन जब आप दोबारा केवाईसी करें, दोबारा से फॉर्म आपके सामने ओपन हो रहा है और वहीं पे कुछ VLE जिन्होंने अपना केवाईसी कंप्लीट कर लिया है उनका ऑलरेडी केवाईसी डन दिखा रहा है या किसी VLE का पेंडिंग दिखा रहा है। तो जिनका पेंडिंग दिखा रहा है उनको वेट करना है, उनका कुछ दिन में अप्रूव हो जाएगा। और जिनका ऑलरेडी केवाईसी डन दिखा रहा है उनको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं, उनका केवाईसी कंप्लीट हो चुका है। लेकिन जिन VLE ने अपना ईयरली ekyc complete कर लिया है CSC का, उसके बावजूद भी अपडेट नाउ पे क्लिक करने के बाद अगर आपका फॉर्म ओपन हो रहा है तो आपको दोबारा से अपना ekyc complete करना पड़ेगा। हालांकि मुझे भी अपना ekyc दोबारा से कंप्लीट करना पड़ेगा। सो आज की इस वीडियो में ईयरली ekyc complete करके दोबारा से आप सभी को दिखाने वाले हैं। आप सभी को अपना ईयरली ekyc दोबारा से कंप्लीट करना होगा। साथ ही साथ कुछ VLE को अपना आधार वेरिफिकेशन करने में इशू आ रहा था, या फिर आपको अपना पैन कार्ड नंबर जब सबमिट करके वैलिडेट पे क्लिक कर रहे हैं तो वहाँ पे आपका पैन कार्ड वैलिडेट नहीं हो रहा है और ऐसे में आप अपना केवाईसी कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं। तो ये किस प्रकार से करेंगे, इसका कंप्लीट प्रोसेस आज की इस वीडियो में लाइव हम आपको दिखाएंगे अपने कंप्यूटर स्क्रीन के माध्यम से। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करके ऑन कर दीजिए, ताकि जैसे ही जब भी मैं वीडियो बनाऊंगा इससे रिलेटेड कुछ भी तो आपको फटाफट नोटिफिकेशन आता रहेगा आपके मोबाइल पर, आप लोग देखकर हेल्प ले सकते हैं। और इस वीडियो को और भी VLE तक शेयर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे ही आप लोग अपनी CSC ID password डाल के लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको नोटिफिकेशन दिखा रहा है your eKYC is due, please complete your eKYC, provide residential and kiosk address, please complete your eKYC। यानी कि यहाँ पे आपको दोबारा से अपनी eKYC complete करने के लिए कह रहा है। तो जिन VLE ने अभी तक अपना eKYC नहीं किया था तो उनको तो करना ही पड़ेगा, लेकिन जिन VLE ने पहले से ही अपना eKYC complete कर लिया था ये ऑप्शन आने के बाद उनको दोबारा से अपना eKYC complete करना पड़ेगा। जैसा कि यहाँ पे आप देख पाएंगे, मैंने जो है यहाँ पर चौदह दिन पहले ही अपना ईयरली केवाईसी कंप्लीट किया था और मैंने वीडियो बनाकर आप सभी को दिया था, जो वीडियो का टाइमिंग नौ मिनट दो सेकंड का है। यहाँ पे देखेंगे इस वीडियो में हमने आपको लाइव अपना CSC ID का ईयरली केवाईसी कंप्लीट करके भी दिखाया था। लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप लोग यहाँ पे अपडेट नाउ पे क्लिक कर रहे हैं तो आप देख पाएंगे आपका VLE profile and kiosk update form open हो रहा है, जबकि कुछ VLE का यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट हो जाने के बाद ऑलरेडी केवाईसी डन लिखा आ रहा है या फिर उनका केवाईसी पेंडिंग आ रहा है। तो जिनका केवाईसी पेंडिंग है उनको वेट करना है और जिनका केवाईसी डन लिखा हुआ आ रहा है तो उनको कुछ करने की आवश्यकता अब नहीं है। लेकिन जिनका फॉर्म दोबारा से इस प्रकार से ओपन हो जा रहा है तो उनको दोबारा से अपनी ई के वाई सी कंप्लीट करनी पड़ेगी। हो सकता है कि जिस समय आपने अपना के वाई सी कंप्लीट किया हो उस समय CSC का सर्वर डाउन रहा हो और आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाने के बावजूद भी CSC के रिकॉर्ड में ना रहा हो। तो ऐसे में अगर आप लोग अपनी CSC ID को बचाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी CSC ID बंद ना हो, तो आपको अपनी दोबारा से CSC ekyc करना होगा। तो ई के वाई सी करने के लिए आपको यहाँ पे जो भी आपका नाम है वो नाम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है। देन आपको यहाँ पे वैलिडेट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो भी हमारा आधार नंबर है, पहले मैं यहाँ पे आधार नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पे हमने अपना आधार कार्ड नंबर डाल दिया है। अब यहाँ पे हम सीधा वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम यहाँ पे वैलिडेट पे क्लिक करेंगे तो वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपका आधार वेरीफाइड हो चुका है। आधार वेरीफाइड हो जाने के बाद यहाँ पे आपका स्टेट पहले से ही सिलेक्टेड रहता है। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक करना है और जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपका डिस्ट्रिक्ट जो कियोस्क डिस्ट्रिक्ट है और आपके आधार का जो डिस्ट्रिक्ट है वो सेम होना चाहिए। अगर अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट है तो ऐसे में काम नहीं बनेगा, तो ये चीज़ आपका ध्यान रखना है। तो यहाँ पे जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपका असेंबली है यानी कि जो विधानसभा क्षेत्र है वो आपको सिलेक्ट करना है। आपको अपने एरिया का पिन कोड यहाँ डालना है और आपके आधार में जो भी एड्रेस है कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। इसके बाद आपको आना है कियोस्क एड्रेस में, जो भी आपका कियोस्क का नाम है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आएगा। आप इसमें कुछ भी छेड़खानी नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे कियोस्क ऑनरशिप पूछ रहा है, तो यहाँ पे अगर आपका जो, अ, CSC सेंटर है जिस जगह आपने ओपन किया है, अगर वो जगह आपकी खुद की है तो आप यहाँ पे ऑनर पे क्लिक करेंगे, और अगर आप किराए पे लेके चला रहे हैं तो आप यहाँ पे रेंटेड पे क्लिक करेंगे, और अगर आपको गवर्नमेंट के द्वारा ये जगह मिली है तो आप यहाँ पे गवर्नमेंट सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे फिलहाल हमारा ये ऑनर है तो हम यहाँ पे ऑनर पर क्लिक करेंगे और इसके बाद जो भी आपका लोकेशन टाइप है आप यहाँ पे अपना लोकेशन सेलेक्ट करेंगे रूरल। अगर आप गांव से हैं तो रूरल सेलेक्ट करेंगे और अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आपको अर्बन सेलेक्ट करना है। इसके बाद जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है कियोस्क का वही डिस्ट्रिक्ट आपको डालना है। देन इसके बाद जो भी आपका असेंबली विधानसभा क्षेत्र है वो डालेंगे, आपका सब डिस्ट्रिक्ट यानी तहसील जो है वो डालेंगे, आपका विलेज का नाम डालेंगे, ग्राम पंचायत का नाम डालेंगे, अपने कियोस्क का एड्रेस कंप्लीट यहाँ डालेंगे, यानी कि जहाँ पे जिस लोकेशन पे जिस जगह पे आपका CSC सेंटर चल रहा है वहाँ का कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद जो भी आपका एरिया पिन कोड है वो आप यहाँ डालेंगे और फिर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालकर वैलिडेट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे हमने अपना पैन कार्ड नंबर को डाल दिया है। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद सीधा हम यहाँ पे वैलिडेट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे वैलिडेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ये इस प्रकार से प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने में लगभग लगभग ये 15 से 30 सेकंड का समय लगाता है। कई बार ये एक मिनट का भी समय ले सकता है। तो जब तक ये प्रोसेसिंग कर रहा है आपको वेट करना है और उसके बाद फिर आपका जब पैन कार्ड नंबर यहाँ पर वैलिडेट हो जाएगा तो फिर आपको अपना जो कैप्चा कोड है इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ डालना पड़ेगा।
देन इसके बाद आपको इस बॉक्स पे टिक करना है और आपको फिर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग नेक्स्ट कर देते हैं, नेक्स्ट कर देने के बाद आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अगर आपका मान लीजिए कि पैन कार्ड वैलिडेट पे क्लिक करने के बावजूद भी पैन कार्ड वेरीफाई नहीं हो रहा, गोल गोल घूम जा रहा है, घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, उसको दोबारा से रिफ्रेश करके पेज को पैन कार्ड वहीं पे डालो और इसके बाद कैप्चा कोड आपको फिल करना है। जैसे मैंने आपको नेक्स्ट कराया है, इसे ठीक है, नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद तो जैसे ही हमने नेक्स्ट किया, नेक्स्ट करने के बाद हमारे सामने आधार ओटीपी के लिए पेज आया था ऑथेंटिकेशन करने के लिए, लेकिन फिर हमें जो है ओटीपी रिसीव नहीं हुआ और फिर हम दोबारा से जब कार्ड के इसमें लॉगिन करने लग गए तो यहाँ पे लिखा हुआ गया ऑलरेडी डन, यानी कि हमारा जो केवाईसी है ऑलरेडी कंप्लीटेड है। चलिए यहाँ से मैं बैक मार के आपको दोबारा से दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे मैं सीधा अपडेट नाउ पे क्लिक करूँगा। तो अपडेट नाउ पे क्लिक करने के बाद आप देख पाएंगे ऑलरेडी डन, यानी कि हमारा केवाईसी अब ऑलरेडी डन हो चुका है। ऐसे बहुत से वीएलई भाइयों के साथ हो रहा होगा। तो आपको करना है कि जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, ठीक उसी प्रकार से आपको शुरुआत से फॉर्म को फिल करना है। पैन कार्ड नंबर आप डालेंगे और वैलिडेट पे क्लिक करेंगे। अगर आपका पैन कार्ड वैलिडेट नहीं हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है, आप पैन नंबर को डालो, वैलिडेट पे क्लिक मत करो, सीधा नीचे आओ, बॉक्स पे टिक करो, कैप्चा को डालो और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करो। आपके सामने ऑथेंटिकेशन पेज आएगा आधार का। आप चाहो तो ओटीपी आप डाल सकते हैं, नहीं डालोगे तो भी चलेगा। वहाँ से आप काट के रिफ्रेश करो और दोबारा से आप डिजिटल सेवा पोर्टल में आओगे तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि यहाँ पे जो आपका केवाईसी है वो ऑलरेडी डन बता रहा है। जैसे कि यहाँ पे मैं अपडेट नाउ पे क्लिक कर रहा हूँ, हमारा केवाईसी यहाँ पे ऑलरेडी डन बता रहा है, पेज ओपन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से भी आप लोग अपना केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग ऐसे समझ गए। इस वीडियो को सभी लोगों तक शेयर कर देना। धन्यवाद।